हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ।
हेलो, नमस्कार, जय हिंद। कोशिका कोशिका सेल जो है दो प्रकार की होती है, प्रोकैरियोटिक्स कोशिका, यूकैरियोटिक्स कोशिका। प्रोकैरियोटिक्स जो अविकसित कोशिकाएँ होती है, पूरी पूरी तरह से विकसित नहीं होती है, और यूकैरियोटिक्स जो पूरी तरह से विकसित कोशिकाएँ होती है, इनमें इसमें केंद्रक का विकास हो गया होता है, इसमें केंद्रक का विकास नहीं हुआ होता है अभी। तो जिनमें केंद्रक का विकास हो गया है उसको बांटेंगे, इनमें केंद्रक का विकास नहीं हुआ है, पूरी तरह से विकसित नहीं है तो इनको नहीं बांटेंगे, छोड़ देंगे। और इनमें केंद्रक का विकास हो चुका है, ये पूरी तरह से विकसित कोशिकाएँ हैं, तो इसलिए इन्हें दो भागों में बांटेंगे। एक है होगा जंतु कोशिका और एक होगा पादप कोशिका। जंतु कोशिका जो जंतुओं में मिलती है, जो कोशिकाएँ जंतुओं में के शरीर में से में मिल पाई जाती हैं उन्हें जंतु कोशिका कहते हैं। और जो कोशिकाएँ पौधों के शरीर में पाई जाती हैं, यानी कि पौधों में से जिन कोशिकाओं से पौधों का निर्माण होता है उन्हें पादप कोशिका कहते हैं। यूकैरियोटिक्स कोशिका दो प्रकार की होती है, अभी मैंने बताया, जंतु कोशिका animal cell और पादप कोशिका plant cell. यानी कि जिन कोशिकाओं से जंतुओं का शरीर बनता है उन्हें जंतु कोशिका कहते हैं, animal cell, और जिन कोशिकाओं से पादप पौधों का शरीर बनता है उसे plant cell बोलते हैं। <clears throat> ये आपको दिख रहा है जंतु कोशिका, ये जंतु कोशिका है, और ये आपको दिख रहा है ये पादप कोशिका। जंतु कोशिका इसके अंतर्गत ये आपको दिख रहा है केंद्रक, जो बीच में दिख रहा है केंद्रक, और इसके यहाँ भी केंद्रक दिख रहा है ये, लेकिन ये बीच में नहीं दिख रहा है, एक साइड पर किनारे की ओर दिख रहा है। इसमें रिक्तिका आपको दिख रही है छोटी छोटी, इसमें रिक्तिका बड़ी सी दिख रही है। तो इसमें रिक्तिका बड़ी सी होती है इसलिए एक ही दो एक ही दो होती है, ज़्यादा नहीं होती है। इसमें रिक्तिका छोटी छोटी होती है तो इसलिए बहुत सारी होती हैं। तो इनमें अंतर क्या है देखते हैं अभी, इसमें अंतर क्या है। जंतु कोशिका और पादप कोशिका। कोशिका भित्ति सेल वाल की बात करें, यानी कि जो बाहरी आवरण होता है, क्योंकि कोशिका भित्ति बहुत कठोर होती है, रिजिड होती है, अभी पढ़ेंगे इसी चैप्टर में कोशिका भित्ति और कोशिका झिल्ली के बारे में। तो कोशिका भित्ति बहुत कठोर होती है, जबकि कोशिका झिल्ली उतनी कठोर नहीं होती है, ये लचीली होती है। तो पौधे को देखेंगे कि पौधे बहुत कठोर होते हैं और जंतु तो बहुत कठोर होते नहीं हैं, लेकिन पौधों को इतना कठोर होते हैं कि उन्हें कुल्हाड़ी से काटना पड़ता है, इतना कठोर होते हैं, यानी कि उनमें कोशिका भित्ति पाई जाती है, पौधों में कोशिका भित्ति पाई जाती है। और जंतु इतना कठोर तो होते नहीं है, तो जंतु में कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती है, अनुपस्थित होती है। कोशिका झिल्ली सेल मेम्ब्रेन ये तो दोनों में होती है, पादप कोशिका में भी होती है, जंतु कोशिका में भी होती है।
केंद्रक, केंद्रक अभी हमने देखा दोनों में होती है। जंतु कोशिका में बीच में केंद्रक होता है और पादप कोशिका में किनारे पर केंद्रक होता है। ये जंतु कोशिका है, ये केंद्रक है बीच में है, और ये पादप कोशिका का ये केंद्रक है जो किनारे पर ही है। हरित लवक क्लोरोप्लास्ट, हरित लवक इसमें शब्द ही आया है हरित। हरित का मतलब हरा रंग, और हरा रंग कौन किसका होता है? जंतुओं का तो हरा रंग होता नहीं, जंतु हरे रंग के होते नहीं हैं, पौधे हरे रंग के होते हैं, तो पौधों में ये हरित लवक पाया जाता है और जंतुओं में हरित लवक नहीं पाया जाता है। और हरित लवक की सहायता से ही प्रकाश संश्लेषण होता है। सबको हम, हम लोग पढ़ेंगे, सबको बारी बारी से पढ़ेंगे। तो प्रकाश संश्लेषण किसके सहायता से होता है? सूर्य के प्रकाश से होता है और हरित लवक यानी क्लोरोप्लास्ट से होता है, क्योंकि हरित लवक में ही क्लोरोफिल होता है। तो जब हरित लवक जंतुओं में नहीं पाया जाता है तो प्रकाश संश्लेषण भी जंतु नहीं करते हैं, जंतु प्रकाश संश्लेषण भी नहीं करते हैं, यानी कि जंतुओं में प्रकाश संश्लेषण भी नहीं होता है और पौधों में प्रकाश संश्लेषण होता है, क्योंकि पौधों में हरित लवक मिलता है। राइबोसोम्स क्या है? राइबोसोम्स हमने बताया राइबो, राइबोज और राइबोसोम्स का अर्थ होता है प्रोटीन निर्माण से। तो प्रोटीन निर्माण, तो प्रोटीन की निर्माण की जरूरत तो जंतु कोशिका में भी पड़ेगी और पादप कोशिका में भी पड़ेगी, दोनों में प्रोटीन की जरूरत पड़ेगी, तो ये दोनों में उपस्थित होते हैं। रिक्तिकाएं, वैक्यूल्स, जो पर्स वाली बात थी, तो पर्स जंतु भी रखते हैं और पादप भी रखते हैं। दरअसल रिक्तिका होता है खाली स्थान होता है, खाली स्थान जहाँ भोजन का संचय होता है। खाली क्यों होता है? उसको रखा जाता है वहीं पर भोजन रखने के लिए, स्टोर करने के लिए भोजन को, क्योंकि ऐसा तो होता नहीं कि बार बार हम खाते रहेंगे, हर एक घंटे में, हर दस मिनट में खाते रहेंगे। एक बार खा लेंगे, बारह घंटे बाद खाएंगे, तो बारह घंटे की कोशिकाओं की ऊर्जा तो जरूरत पड़ेगी ना, कहाँ से आएगी? वहीं जो स्टोर करके रखी रहेंगी उसी का प्रयोग करेंगे। तो रिक्तिकाओं में स्टोर होता है, तो रिक्तिका भोजन स्टोर करने की जरूरत दोनों में पड़ेगी, तो दोनों में उपस्थित होती है रिक्तिका। जंतु कोशिका छोटे आकार की होती है तो इनमें रिक्तिका भी छोटे आकार की होती है, और पादप कोशिका बड़े आकार की तो इनमें रिक्तिका भी बड़े आकार की होती है। क्योंकि जंतु कोशिका छोटी होती है तो इसमें रिक्तिका छोटे आकार की होती है, और क्योंकि रिक्तिका छोटे आकार की इसलिए संख्या में अधिक होती है, और पादप कोशिका में बड़े आकार की रिक्तिका होती है इसलिए संख्या में कम होती है। ये जंतु कोशिका है, इसमें रिक्तिकाएं छोटी छोटी हैं, ये रिक्तिकाएं छोटी छोटी हैं, तो और इसमें पादप कोशिका में ये इतना बड़ी रिक्तिका है, तो पादप कोशिका में रिक्तिकाएं बड़ी होती हैं, जंतु कोशिका में छोटी होती हैं। लाइसोसोम क्या होता है? लाइसोसोम, लाइसोसोम दरअसल जो कोशिका की मृत्यु हो जाती है तो लाइसोसोम ही उसे डाइजेस्ट कर लेता है, पचा लेता है, खा जाता है लाइसोसोम। तो कोशिका की मृत्यु तो जंतु में भी होगी और पादप में भी होगी, तो दोनों में लाइसोसोम उपस्थित होता है। जंतु कोशिका में भी होता है और पादप कोशिका में भी होता है। पौधों में भी कोशिका की मृत्यु होती है तभी तो उनके डा, कोई डाल थोड़ी थोड़ी सूख जाता है, पता चलता है कि थोड़ी सी सूख जाया गया है डाल, या कोई पेड़ ही पूरा सूख जाता है कभी कभी, लेकिन पेड़ पूरा हरा भी होता है तो उसके डालियाँ छोटी छोटी सूख जाती हैं। तो यानी कि कोशिका की मृत्यु पौधों में भी होती है और जंतुओं में भी होती है, तो दोनों में लाइसोसोम की जरूरत पड़ती है, तो लाइसोसोम दोनों में होता है। गुणसूत्र, क्रोमोसोम्स, दरअसल मनुष्य का निषेचन कराएंगे तो मनुष्य ही पैदा होगा, मटर का बीज बोएंगे तो मटर ही पैदा होगा, आम का बीज बोएंगे तो आम ही पैदा होगा। ये निर्धारित कौन करता है? गुणसूत्र करता है। इसलिए ये जंतु कोशिका और दोनों कोशिका, पादप कोशिका दोनों में ये उपस्थित होता है, गुणसूत्र दोनों में उपस्थित होता है। तभी तो पादपों में भी आम का बीज बोने पर आम ही पैदा होता है, अमरूद पैदा नहीं होता है। क्यों? क्योंकि गुणसूत्र पर आधारित होता है। गुणसूत्र ही आम का जाएगा तो अमरूद कहाँ से पैदा होगा? तो <clears throat> गुणसूत्र दोनों में होते हैं, पादप में भी जंतु कोशिका में भी, लेकिन जंतु कोशिका में छोटे आकार के होते हैं, क्योंकि जंतु कोशिका का कोशिका भी छोटी होती है तो इसलिए छोटे आकार के होते हैं, और पादप कोशिका कोशिका बड़े आकार की होती है इसलिए गुणसूत्र भी बड़े आकार के होते हैं। अंतःप्रद्रव्यी जालिका, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ये अंतःप्रद्रव्यी जालिका ये है, आप देख रहे हैं ये जालिका जाली टाइप का बना है ये, तो ये अंतःप्रद्रव्यी जालिका है। ये दूसरी चीज़ है, ये अंतःप्रद्रव्यी जालिका है, ये भी अंतःप्रद्रव्यी जालिका है, यहाँ भी अंतःप्रद्रव्यी जालिका ये चारों तरफ दिख रही है आपको, जाली टाइप का बना हुआ, यानी कि केंद्रक के चा केंद्रक के बाहर चारों तरफ। तो अंतःप्रद्रव्यी जालिका क्या कर, जैसे शरीर में, हमारे शरीर में हड्डी क्या करती है, हमारे शरीर का एक ढांचा तैयार करती है कि शरीर इसी प्रकार से होना चाहिए, उसी प्रकार से अंतःप्रद्रव्यी जालिका भी एक ढांचा कोशिका के लिए तैयार करती है। अगर हमारे शरीर में हड्डी ना हो तो हम लोथड़े बन जाएंगे, गोलाकार हो जाएंगे। इसी प्रकार से इसमें भी नहीं हो तो ये भी इसका जो आकार है निश्चित नहीं हो पाएगा। तो इसलिए अंतःप्रद्रव्यी जालिका दोनों में होती है, जंतु कोशिका में भी होती है और पादप कोशिका में भी होती है। और अंतःप्रद्रव्यी जालिका जो है दो प्रकार की होती है, एक खुरदरी होती है, एक चिकनी होती है, आगे पढ़ेंगे। तो दोनों प्रकार की इसमें भी होती है और दोनों प्रकार की इसमें भी होती है, क्योंकि कोशिका जंतु में अधिक संख्या में होती है, यानी कि जंतु कोशिका में ये अधिक संख्या में होती है और पादप कोशिका में कम संख्या में होती है, क्योंकि इनमें छोटी होती है तो अधिक संख्या में होती है, इनमें बड़ी होती है तो कम संख्या में होती है। कार्बोहाइड्रेट का संचय, कार्बोहाइड्रेट का संचय का मतलब कि जो रिक्तिका, जो खाली स्थान होता था, क्यों होता था? भोजन का संचय करने के लिए। और भोजन का संचय किस रूप में होगा, रिक्तिका में किस रूप में भोजन का संचय होगा? तो जंतुओं में ग्लाइकोजन के रूप में होता है। ग्लाइकोजन क्या होता है, जब फूड एंड न्यूट्रिशन चैप्टर पढ़ेंगे तो उसमें जानेंगे। ग्लाइकोजन के रूप में जंतुओं में होता है और पौधों में स्टार्च के रूप में होता है।
जब पौधों के पास जाएँगे तो टार्च लेकर जाना पड़ेगा, पता नहीं वहाँ पे कीड़े मकोड़े हों, तो इसलिए पौधों के पास जाएँगे तो टार्च लेकर जाना पड़ेगा। तो जन पौधों में स्टार्च के रूप में संचय होता है कार्बोहाइड्रेट का। तारककार सेंट्रियोसोम होता है, उपस्थित होता है केवल जंतु कोशिका में, पादप कोशिका में नहीं होता, ये केवल जंतु कोशिका में ही सेंट्रियोसोम होता है। इसका काम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे।
हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ।